Assalamualaikum everyone, welcome to my channel VitaBrain आप लोगों के साथ मैंने preposition के part 1 शेयर किया था आप लोगों को hopefully वो देखने के बाद समझ में आगा अगर exams में अच्छे marks चाहिए और English के portion में सरदर्द नहीं चाहिए तो preposition को अच्छे से समझ कर जाना क्योंकि अगर preposition के question आते हैं होते तो बहुत ही असाने लेकिन इस तरह से पूछे हुए होते हैं कि बच्चों को समझ नहीं आते के वाल लगाना क्या है सिर्फ इस test की नहीं आप लोग सब सी में भी English पढ़ोगे उधर भी preposition के लिए सर मारते फिर होगे तो कहीं मत जाना बीटर ब्रेंग में आना और यह वाली वीडियो देखना अच्छी अब पिछली वीडियो में मैंने बात किती प्रेपोजिशन में on, on to, upon आप लोगों को वो ख्लेर समझ में आगा नहीं देखिए तो जाके पहली वीडियो देखो फिर पार टू पर आओ आज की इस वीडियो में हम बात कहलेंगे preposition of time और preposition of place तो मेरे पीछे आप लोगों को यह clock नजर आ लिए होगे आप लोगों ने यह clock नहीं भूलनी preposition आज हम पढ़ने part 2 में और preposition of time और preposition of place आपके screen पर यहाँ पर एक प्यारी सी clock बनी भी है जो अगर clock नहीं भी लगी तर आजीम कर लोग है और एक तरफ आपके पास calendar है तो आज मैं आप लोगो को preposition of time इतना कोई असान बताने वाली हूँ कि seriously इससे असान तो पढ़ने से पहले मुझे भी नहीं पताता so let's get started सबसे पहले clock अब हम इधर आजाते हैं इस वाली clock पर देखो हम clock से क्या चीज़ नोट करते हैं हम clock से क्या-क्या चीज़े देख सकते हैं हम पहले इसको discuss करते हैं clock से हम आर देख सकते हैं घंटा clock से हम टाइम देख सकते हैं okay clock हमें second बताता है यही कोई तीन चीज़ हमें बता चलती है तो जहां जहां भी मेरे प्यारे से students hour की बात होगी minutes की बात होगी seconds की बात होगी आपने आँख बन करके वहाँ पर at लगा देना है okay आप example बनाते हैं जैसे I will be there at 3 o'clock I will meet you at 10 o'clock I will meet you at 10 o'clock we went to school at 7 a.m so जितने भी time से related बात होगी हमने वहाँ पर बिलकुल at लगाते जाना है at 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 okay अच्छा अब हम यहाँ पर देखते हैं हमारे पास है calendar okay जी calendar है तो calendar में हम क्या क्या चीज़े major कर सकते हैं calendar से हम देखते हैं year कौन सा साल चल रहा है calendar से हम देखते हैं month इस से हम देखते है date और day यही चार चीज़े हम calendar से देख सकते हैं okay जी अब यहाँ पर हम क्या करेंगे जहां भी year और month की बात होगी मेरी बातों को गौर से सुनना और finger tip पे आद रखना जहां भी year और month की बात होगी वहाँ पर हम आँख बंद करके in लगा देंगे in और जहां पर date और day की बात होगी अगर आप मेरा part 1 देख कर आ रहे हो preposition वीडियो का तो आपको पता होगा मैंने वहाँ बताये था date और day में आपने आँख बंद करके लगा देना है on ओके अब इसकी हम example कर लेते हैं मैंने कहा कि कोई भी year या month की बात हो तो हम in लगाते हैं ठीके अब पहले sentence हम लिखते हैं my exams is in December my exams is in December number two Pakistan got independent in in 1947 मैंने year की बात की I put in मैंने month की बात की I put in यहाँ सब में preposition in जाता गया क्योंकि year और month की जब भी बात होनी है हमने आँख बंद करके ना in लगा देना है वसे जगा पर अच्छा अब मैंने कहा कि जब भी हम बात करेंगे day और date की तो हम बात करेंगे on number four my birthday क्योंकि यह ज़िए एक specific date पर आती है तो my birthday is on May क्योंकि यह पर्टिकुलर डेट की बात हो रही है यह पर्टिकुलर डेट की बात हो रही है we put on we put on यहाँ पर month की बात हो रही है यहाँ पर air की बात हो रही है we put in we put in okay okay friends तो अब preposition of time हमने discuss कर लिया कि preposition of time होता क्या है अब मेरे पास कुछ exercise है जो कि आप और मैं मिलके self test करेंगे और इसको एक साथ solve करेंगे ठीके अब इसको solve करने से पहले नीचे ज़रा हम देख लें थोड़ा से थोड़ा से जिकर हो और minutes का जिकर हो seconds का जिकर हो हमने वहाँ पर आख बन करके at लगा देना है ठीक है फॉरी फॉरी at लगा देना है जब बात हो रही हो कोई date की date कोई specific date में कोई event हुआ हो या हमारी पैदाईश का day हो हमारी birth date हो या फिर कोई दिन Sunday, Monday, Tuesday, weekdays में कोई सबी दिनों वहाँ पे on ही on I का बस इसके इलावा month और year कोई भी साल की बात हो रही हो कोई भी month की बात हो रही हो हमने वहाँ पर in लगा देना है चलें जी अब solve करते हैं exercise को my teacher called me my teacher called me dash 3 o'clock इधर नीचे आजो मैंने काहा था है जब भी कोई टाइम की बात होगी हमने उपर क्या लगा देना है at लगा देना है बच्चे बहें इंतहाव मिस्टेक करते है at में in में on मे at में in में on में समझ नहीं आता तो जब भी घड़ी की बात होगी हमने लगा देना है at sorry for the noise at okay Sanna will launch her brand dash 2022 Sanna will launch her brand अब इतना तो हमने पढ़ना ही नहीं हमने choice भी नहीं देखनी 2022 है एर आ गया एर में क्या लगना है इन लगना है तो हम यहाँ पर इन लगा देंगे okay my parents got married dash 3 June 3 June एक दिन का जिकर आ गई एक date आ गई है सिर्फ June होता तो बात समझ में आती एक date आ गई हमारे पास तो हमने यहाँ पर क्या देखा है date पर क्या लगता है on लगता है तो हमने यहाँ पर लगा दिया on okay अब हमने देखो करना क्या है इधर की हमने कहानी नहीं पढ़नी हमने सिर्फ यह देखते जाना है जो मैंने बताया beta brain ने आपको बताया चलें आज टेस्ट होता है nine o clock क्योंकि time है clock की शकल हमें याद अगई हमने फॉरण से यहाँ पर add लगा दिया Monday क्योंकि day है week days है on कहा था मैंने on लगा दिया August है month है month में मैंने कहा था in आएगा in लगा दिया air है air में मैंने कहा था in आएगा in लगा दिया अब आप पढ़ लीजिए accurate proposition सेट हो गई है और आपके दमाग में भी सेट हो जानी चाहिए आपके दिल से निकला है अरे वाह इस point पर तो फॉरण से जो इस वीडियो को लाइक करो comment में मुझे बताओ क्योंकि आपकी comment मेरे अंदर motivation and skill को बढ़ाते है और मुझे बड़ी खुशी होती है और यहां पर मैं अपनी दो comment शेयर करूंगे बहुत ही अच्छे मेरे subscriber के जिन्होंने मुझे बड़ी strength दी देखी यहां पर thank you so much मेरे बड़ा दिल के है कि मैं अपनी वीडियो में आप लोगों को thank you कहू thank you thank you thank you thank you इनके इलावा भी जो मुझे बड़े चच्छे words लिखता हूँ मुझे request करते है अपना यह उताती है जब आप मुझे सिर्फ किसी topic पे वीडियो बनाने के request करते हो so जी thank you so much चलें वीडियो की तरफ चलता है आगे चलें वीडियो के दूसरे पार्ट की तरफ चलता है अब हमें बात करनी है preposition of place की preposition of place में जहां सबसे ज़ादा गरवरी होती है वो होती है in और at क्योंकि आपने देखा होगा आप location भी डालते हो तो वहां पर आप सोचते हो in लिखूं के at लिखूं यह मैं बजार के अंदर हूं के मैं बजार पर हूं समझ नहीं आनती ठीक है कभी को उर्दू से English नहीं करना फिंगर टिप पर अपने उसको reminder पर डाल लेना है अब मैं आपको एक बात बतारी हूं आपने आद रखने है इन हम वहां भी लगाते हैं जो जगा चारों तरफ से covered हो ठीक है covered by four sides चारों तरफ से covered हो जैसे कि हमारा room अब मेरा घर है जो भी चारों तरफ से covered है घर के अंदर मेरा room है वो भी चारों तरफ से covered है तो पहले sentence बनाते है I am अब यहां पर बनाने वाले यह भी सोचता I am at my room at नहीं होगा क्योंकि room चारों तरफ से covered है एक डब्बे के अंदर हो आप तो आपने यहां पर लगा देना है I am in my room ओके इसी तरह से हम दूसरा बनाते हैं अब अगर आप college में और university में हो तो I am in my class ठीक है चारों तरफ से आपने covered है आपने sentence को उसकी explanation को समझना है कि यह covered है हर जगा से तो यह in होगा अब इसी तरह से बात करते हैं कि exact location देखो अगर मैं कहूं कि मैं रहती हूं लहूर में तो मैंने आपको कहा है कि मैं लहूर में लेकिन मैं लहूर में कहा हूं आपको नहीं पता ठीक है, एक मैंने बड़ी से location आपको बता दी आप नहीं मुझे broadway में find कर सकते अब आप इस spectrum को narrow करोगे तब आपको बता चलेगी exact location तो जब भी हम बात करेंगे exact location की तब आप यहाँ पर at लगाओगे जैसे मैं कहूँ I am I am at lucky one more ठीक है? मैंने एक specific जगा बता दी ठीक है? अब मैं कहूँगी I am at मजारे काइद ठीक है? यह एक specific एक exact location है ठीक है? अच्छा अब मैं अगर कहूँ कि I am at कराची नहीं हो सकता क्यूंके कराची है एक शहर शहर है एक बड़ी जगा एक बड़ा प्लैटपॉर्म जब भी बड़े प्लैटफॉर्म की बात करेंगे तो हम in लगा देंगे I am in कराची बट I am at कराची नहीं होगा लेकिन अगर मैं कहूँ I am at मजारे काइद in कराची ठीक है? मैंने एक exact location थी I am at Lucky One Mall in कराची I am at Dolman Mall in कराची इसी तरह से I am at Emporium Mall in Lahore ठीक है? जब भी exact location के बात करेंगे तो हम at लगाएंगे जब भी हम ऐसी चीज से बात करें जिसमें हम एक डब्बे के अंदर हो चारो साइट covered हो month हो और year हो तो हम वहाँ पर in लगाएंगे चलेंजी exercise की तरफ पढ़ते हैं Okay friends, let's start solving this exercise with me आप लोग भी मेरे साथ इसको solve करेंगे अच्छा, अब हमाएंपास आती proposition of place जिसमें हमने आपको एक clue दे दिया कि जहाँ जहाँ exact location की बात होगी आपने at लगाने है और जहाँ पर कोई चीज fully covered होगी आपने वहाँ पर in लगाने है और शहर या कोई इस तरह की जो broad spectrum में आपको define किया गया हो location किसी कभी office तो आपने ऐसे नहीं दिखा ना कि रास्ते में कि stall लगा वह और वो office है तो एक office एक particular place पर होती है तो यहाँ पर आएगा क्या आएगा? in आएगा, okay green buses are coming dash bus stop green buses are coming bus stop, bus stop, मैंने बताया bus stop, मैंने कोई railway station नहीं का buses आ रही है, bus stop पे एक exact location है तो I hope कि आपने correct choose किया है, okay I am dash canteen dash the school I am at canteen होगा बिलकुल होगा, क्योंकि canteen एक exact location है, ठीक है canteen canteen होता है, canteen की जगा हम toilet नहीं consider कर सकते हैं, so I am at canteen dash the school school एक बड़ा है, अब मैं कहूं मैं school में हो, तो मुझसे पुछने वाला पुछे का कि school में किदर हो तो, canteen में हो, toilet में हो class में हो, कौन सी class में हो, तो in the school the gardener is sitting, dash the main door, the gardener is sitting अब इतने बड़े garden में gardener बैठा हो है कहीं पे भी बैठा हो सकता है, लेकिन हमें बता दिया the main door, the main door जो main door entrance का वहां बैठा हो है जो अब हमें exact बता दियते हैं, तो at the main door we are celebrating birthday, dash beach हमने, इन्होंने हमें बता दिया है कि birthday celebration हो रही है कहां पर beach पर, एक exact point उन्होंने हमें बता दिया है ताकि हम अच्छे से beach के according dressing करें, तो at beach I am dash the car car एक fully covered है, तो I am in the car they, हजर नहीं आ रहा they live dash saima villas dash carachi, they live क्या होना चाहिए यहां पर comment करो they live saima villas exact location at saima villas, carachi, इतना बड़ा शहर है in carachi, so friends मेरे साथ आप लोगों ने solve किया है, मुझे पूरा उमीद है कि मेरे subscriber ने 10 में से 10 लिया है, चलें जी इसे खुशी में like देरें, वीडियो को comment करके मुझे अपने score बनाएं कि आपने score ली है और मेरे चैनल का अगर अब तक subscribe ने किया है तो please subscribe करें, मिलते हैं नेक्स वीडियो में take care of yourself, Allah hafiz